स्वागत है आप सभी का हमारे आईटीआई के यूट्यूब चैनल टेक्निकल ड्राइंग्स 52 में। आज के इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं जो स्कॉलरशिप के फॉर्म हैं उनमें कौन कौन से विद्यार्थी एलिजिबल हैं और क्या क्या मुख्य दस्तावेज चाहिए। देखिए, आगे वीडियो शुरू करने से पहले जो बच्चे हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, ठीक है, जिससे आगे आने वाली जितनी भी जानकारियाँ हैं आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो के अंदर उत्तर मैट्रिक समाज कल्याण विभाग द्वारा जो छात्रवृत्ति जाती दी जाती है उसमें कौन कौन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। सबसे पहले उन बच्चों की बात करते हैं जो फॉर्म भरने की योग्यता रखते हैं। तो योग्यता रखने वाले कौन कौन बच्चे हैं? सबसे पहले एससी, उसके बाद में एसटी, एसबीसी, ओबीसी, बीपीएल एवं विकलांग, विधवा की संतान हो, वे सभी छात्र छात्राएं उत्तर मैट्रिक स्कॉलरशिप के फॉर्म है वो भरने के लिए एलिजिबल हैं, योग्यता रखते हैं, ठीक है। इनमें से कोई भी एक योग्यता आपके पास होनी चाहिए जिसके जिसके वजूद से आप स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। आवश्यक डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से हैं? सबसे पहले आपको चाहिए जन आधार कार्ड। जन आधार कार्ड में भी कई मुख्य जानकारियाँ हैं, वो मैं इस वीडियो के आगे बताऊंगा, लास्ट में बताऊंगा। सबसे पहले आपको जन आधार कार्ड चाहिए, उसके बाद में आधार कार्ड चाहिए स्वयं का, जाति प्रमाण पत्र चाहिए एक साल वाला, ठीक है, वो भी अपडेट किया हुआ होना चाहिए जन आधार में। आय प्रमाण पत्र चाहिए, वो भी नया चाहिए। फीस की रसीद चाहिए, मूल निवास चाहिए, बैंक की पासबुक चाहिए, गैप प्रमाण पत्र। गैप प्रमाण पत्र वो होता है जैसे मान लीजिए आपने बारहवीं कर ली, उसके बाद में एक या दो साल आपने कुछ नहीं किया, कोई भी पढ़ाई नहीं की, और दो साल के बाद में आप डायरेक्ट आईटीआई कर रहे हैं, तो उसके बीच में जो आपने गैप छोड़ा है उस गैप के लिए आपको एक सर्टिफिकेट बनवाना होता है, एक प्रमाण पत्र बनवाना होता है, वो आपको बनवाकर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा कि मैंने दो साल के अंदर ये कार्य किया है, ठीक है। उसके बाद में अंक तालिका बारहवीं की, या जो आपने अंतिम वर्ष में जो कक्षा पास की है उसकी मार्कशीट आपको फॉर्म भरते समय साथ में लेकर जानी है, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी ने बारहवीं की है या फिर बीए फर्स्ट ईयर है, तो वो फर्स्ट ईयर के बाद में आईटीआई कर रहा है, तो बीए फर्स्ट ईयर की आपको मार्कशीट लेकर जानी है वहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में स्वयं की एसएसओ आईडी और पासवर्ड भी आपको लेकर जाना है। स्वयं की एसएसओ आईडी और पासवर्ड लेकर जाओगे तो आगामी जब भी आपको कोई भी अपना फॉर्म है वो चेक करना है तो आप अपनी एसएसओ आईडी पर आईडी और पासवर्ड लगाकर उस पर चेक कर सकते हैं। ई मित्र वाले को अगर आप भरने के लिए बोलेंगे तो उसके पास ही रहती है पूरी डिटेल। अच्छा ये रहेगा कि आप एसएसओ आईडी और पासवर्ड अपने स्वयं के पास स्वयं लेकर जाएं और उन ई मित्र वालों को बोलें कि ये मेरी एसएसओ आईडी है और ये पासवर्ड है, इसके आधार पर ही आप फॉर्म भरिए। उसके बाद में जो मुख्य बात है वो है मूल निवास और जाति प्रमाण पत्र डिजिटल होना आवश्यक है। पुराने ऑफलाइन बने हुए हैं तो नया बनवा लें। आजकल मूल निवास और जाति प्रमाण पत्र है वो डिजिटल हो गए हैं।
और वो आप बनवा कर अपना जन आधार कार्ड है या फिर जो आपकी डिजी लॉकर आता है उसमें आप अपडेट करवा लीजिए इसको, और वो ऑटोमेटिक जब आप छात्रवृत्ति का फॉर्म भरेंगे तो ऑटोमेटिक है वो मूल निवास और जाति प्रमाण पत्र ऐड कर लेगा। उसके बाद में जो मेन बात है वो ये है कि विद्यार्थी के जन आधार कार्ड व आधार कार्ड और दसवीं अंक तालिका में नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि एक समान होनी चाहिए। विद्यार्थी का जो जन आधार कार्ड है और जो आधार कार्ड है उसमें जो नाम है वही दसवीं की अंक तालिका में नाम होना चाहिए, ठीक है। अगर कोई करेक्शन है, कोई मिस्टेक है तो आप उसको अपडेट करवाने के लिए दे दीजिए। पंद्रह दिन के समय के अंदर वो अपडेट हो जाता है, उसके बाद में ही आप फॉर्म अप्लाई कीजिए, ठीक है। अगर ये चीज़ें आप अपडेट नहीं करोगे तो फॉर्म आपका रुक जाएगा, ठीक है। उसके बाद में सभी केवाईसी और इनकम जन आधार कार्ड में अपडेट करवानी ही पड़ेगी आपको। आपकी जो आय प्रमाण पत्र है वो जन आधार कार्ड में अपडेट अवश्य करवा लें। दी गई जानकारी आपको कैसी ली, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।